Hello everyone, a very good evening, welcome to Adda247। मेरा नाम है संदीप और आप लोग जुड़ गए हैं आज के agriculture foundation classes में। ओके सो गाइस, जैसे कि आप लोगों को पता चल uh, पता मतलब पता चल गया होगा, I guess Pushkar sir ने जो क्लास किया था कि rajasthan pre PG JET, ठीक है, rajasthan pre PG JET का जो है एग्जाम आ गया है। ओके एंड uh, वहाँ पर आप लोगों को अगर मैं बताऊँ तो फिर जनरली uh, जो आपके राजस्थान के बीएससी एजी जो कंप्लीट किए हैं जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए ये एग्जाम है एमएससी के लिए, ठीक है। तो आप लोग अगर चाहो तो फिर इस सेशंस का यूज कर सकते हो, ये सेशंस एकदम परफेक्ट है आप लोगों के उन प्री पीजी एग्जाम्स के लिए। ओके तो आइए फिर स्टार्ट करते हैं crop production of sugarcane. Session को प्लीज शेयर कर दीजिएगा और सेशन अच्छा लगे तो फिर लाइक जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। तो आइए आगे बढ़ते हैं फिर। सो गाइज ये अभी भी वैलिड है, अगर आप चाहो तो इसको यूज कर सकते हो। फिलहाल तो हम लोग अपने टॉपिक की ओर बढ़ते हैं। सो आज का हमारा टॉपिक है शुगर केन, सैकरम ऑफिसिनैरम, जिसको हम जनरली कहते हैं नोबल केन। क्या कहते हैं? नोबल केन कहते हैं, सैकरम ऑफिसिनैरम है। ओके सो गाइज ये जो यहाँ पे है, हम लोग शुगर केन का प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी देखने वाले हैं। जो जो चीजें हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, वो सब यहाँ पे शुगर केन में हम लोग एक एक करके देखने वाले हैं। Good evening Arushi, Ayon, Neeraj, Diksha, Ankit, Rashmita, welcome to the session. Just a minute guys. Next, scientific name. Scientific name की बात करेंगे तो साइंटिफिक नेम यहाँ पे क्या है शुगर केन में? आ, अरे ये मेज क्यों आ गया? हाँ ओके, साइंट साइंटिफिक नेम की बात करेंगे शुगर केन में तो यहाँ पे है सैकरम ऑफिसिनैरम। क्या है यहाँ पे? Saccharum officinarum. तो जनरली मैंने यहाँ पे सैकरम स्पीशीज लिखा है। क्यों? क्योंकि शुगर केन की सिर्फ एक ही स्पीशीज नहीं है, बहुत सारे डिफरेंट स्पीशीज हैं। जैसे कि आपके आपको पता है आपके पास कुछ शुगर केन के वाइल्ड स्पीशीज हैं, कुछ आपके शुगर केन के यहाँ पर कल्टीवेटेड स्पीशीज है। कल्टीवेटेड स्पीशीज की बात करूं तो यहाँ पे very good evening Neha. Cultivated species की बात करूं तो सैकरम ऑफिसिनैरम है। ओके, आ, साथ ही साथ आपका सैकरम का ऑफिसिनारम के साथ साथ और क्या चीज़ है, सैकरम साइनेंसिस है, ओके, सैकरम बारबेरी है, ये आपके कल्टीवेटेड स्पीसीज है, ठीक है। रोबोस्टम और स्पॉन्टेनियम दो ऐसे स्पीसीज हैं जो यहाँ पे वाइल्ड स्पीसीज हैं। क्या है ये? ये वाइल्ड स्पीसीज हैं। तो इनका इन, इसका अगर साइंटिफिक नेम बताओ तो यहाँ पे है सैकरम स्पीसीज। फैमिली की बात करें तो यहाँ पे family is Gramineae. Chromosome number two N equal to eighty. ये टू एन इक्वल टू जो एटी है ये सैकरम ऑफिसिनारम का है, या फिर जनरली जिसको हम कहते हैं नोबल केन। क्या कहते हैं इसको? नोबल केन कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट ओरिजिन की बात करें गाइस तो ओरिजिन जो है इसका इंडो बर्मा रीजन है, ओके। आप लोगों ने पैडी में भी देखा था कि जो ओरिजिन है पैडी का वो भी इंडो बर्मा रीजन ही है, okay. Cuba is known as the sugar cane bowl of world, ठीक है। Sugar cane bowl of world किसे कहते हैं? क्यूबा को कहते हैं, ठीक है। India leading sugar cane producing states, India के leading sugar cane producing states कौन कौन से हैं यहाँ पे? उत्तर प्रदेश यहाँ पे रैंक फर्स्ट है प्रोडक्शन के मामले में, सेकंड पे महाराष्ट्र है और थर्ड पे तमिलनाडु है। और हमें पता है, हम लोगों ने कल परसों क्वेश्चन परसों क्वेश्चन किया था कि जो प्रोडक्टिविटी है, जो प्रोडक्टिविटी है वो यहाँ पे हाईएस्ट कौन है प्रोडक्टिविटी में? तमिलनाडु है, ठीक है। कौन है? तमिलनाडु। अच्छा, डॉक्टर वेंकटरमन, टी एस वेंकटरमन, इनको क्या कहा जाता है? किसी को पता है इनको क्या कहा जाता है? एनीवन? टी एस वेंकटरमन, इनको क्या कहा जाता है? शुगर केन में इन्होंने बहुत सारा काम किया है, शुगर केन में बहुत सारे हाइब्रिडाइजेशन पे भी काम किए हैं, ठीक है। तो इनको क्या कहा जाता है? एनीवन? किसी को भी पता हो या नहीं पता है? किसी को भी, किसी को पता है या नहीं पता है कि इनको क्या कहा जाता है? टी एस वेंकटरमन क्या कहा जाता है इनको? Come on answer. Very good evening Ganesh, welcome to the session. यार आंसर नहीं दोगे तो यार क्लास में मजा नहीं आएगा, ठीक है। मैं बार बार बोलता हूं कि class should be interactive, interactive नहीं होगा तो क्लास में बिल्कुल भी मजा नहीं आने वाला है। क्या कहते हैं यहाँ पे प्रोडक्टिविटी, तब सॉरी प्रोडक्टिविटी बोल रहा हूँ, टी एस वेंकटरमन क्या कहते हैं? शुगर केन विजर्ड, रागिनी बता रही है शुगर केन विजर्ड कहते हैं। क्यों शुगर केन विजर्ड कहते हैं? क्योंकि इन्होंने बहुत बड़े बड़े काम किए हैं, specially talking about sugar cane hybridization. किसके बारे में? शुगर केन हाइब्रिडाइजेशन के बारे में, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं।
ओके, सो जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे एक शुगर केन का प्लांट है, लेकिन ये किस चीज के लिए दे रखा है मैंने, मैंने क्लासिफिकेशन के लिए दे रखे हैं। देखिए सारे, अ, शुगर केन के स्पीशीज के पिक्स तो मिले नहीं, लेकिन जिन जिन के अवेलेबल हैं वो मैंने यहाँ पर आपको दे रखे हैं। ये जो आप देख रहे हो ये जनरली हर एक जगह पे कल्टीवेट किया जाता है। ये है सैकरम ऑफिशिनैरम। क्या है यहाँ पे? Saccharum officinarum. Very good Rakesh. Okay, so Saccharum officinarum क्या है, इसको हम नोबल केन भी कहते हैं। क्या कहते हैं हम इसको? नोबल केन, ठीक है। ये जनरली इसका जो साइज होता है, जो या फिर जिसको हम जनरली, अ, ट्रीज, ट्रीज में आपने सुना होगा, फॉरेस्ट्री में सुना होगा, गर्थ कहते हैं, ठीक है। ऑब्वियसली यहाँ पर आप गर्थ नहीं कहोगे, ठीक है। सो यहाँ पर इसको हम थिक केन कहते हैं। क्या कहते हैं? थिक केन कहते हैं। इसका जो जूस कंटेंट होता है ये काफी ज्यादा होता है और इसका जो फाइबर कंटेंट होता है ये कम होता है, ठीक है। क्या होता है? फाइबर कंटेंट कम होता है और जूस कंटेंट यहाँ पे काफी ज्यादा होता है। इसका जो क्रोमोसोम नंबर है गाइज, वो यहाँ पे याद ध्यान देने वाली चीज है। इसका जो क्रोमोसोम नंबर है वो है two N is equal to eighty. क्या है? Two N is equal to eighty. Got it? Next, ये आप देख पा रहे होगे, ये जो केन्स हैं ये थोड़े से पतले पतले दिख रहे होंगे, ठीक है। ये जो केन्स हैं ये थोड़े से पतले पतले दिख रहे होंगे। आप अगर शुगर केन जूस कहीं पीने जाओगे ना, आप देखोगे कि, आ, वहां पर बहुत पतले पतले केन्स यूज किए जाते हैं, बहुत पतले, मतलब इतने। या फिर, आ, दूसरा एक चीज देखा होगा आप लोगों ने, जो छठ पूजा होता है, छठ पूजा बिहार का बहुत ही प्रसिद्ध एक फेस्टिवल है, एक पर्व है, ठीक है। उस छठ पूजा में भी जो शुगर केन यूज किया जाता है वो बहुत ही पतले पतले बिकते हैं, ठीक है, आ, पूजा में यूज किया जाता है। ये जो पतले पतले केन्स होते हैं ना, ये साइनेंसिस के स्पीशीज हैं, ठीक है। सॉरी, आपके क्या चीज है यहाँ पे, बारबेरी के स्पीशीज है, मैं साइनेंसिस बोल दिया, ठीक है, बारबेरी के स्पीशीज है। इन्हीं को, इसी को हम कहते हैं इंडियन केन। क्या कहते हैं? इंडियन केन, ठीक है। इनका स्टेम बहुत ही थिन होता है, इंडियन केन कहते हैं, सैकरम बारबेरी, थिन स्टेम होता है। इनमें जो सुक्रोज का कंटेंट होता है वो मीडियम होता है। क्या होता है गाइस? सुक्रोज का कंटेंट यहाँ पे मीडियम होता है और जो फाइबर कंटेंट होता है वो ज्यादा होता है। क्या होता है? फाइबर कंटेंट होता है वो ज्यादा होता है, ठीक है। इसको अगर आप जनरली, हाँ, क्या बोलते हैं, आ, कोई अगर शुगर केन जूस पी रहा है तब तो ठीक है निकाल के, लेकिन अगर आप जनरल इसको कंज्यूम करोगे तो फिर ये मजा नहीं आता है, ठीक है। इस, इसका जो है जूस कंटेंट इतना कम होता है कि जो शुगर, शुगर बनता है वो जनरली ऑफिशिनैरम से ही बनता है, ठीक है, नोबल केन से बनता है। टू एन की बात करें तो टू एन जो है 82 से लेके 124 के बीच में, ठीक है, 82 से लेके 124 के बीच में, 82 से लेके 124 के बीच में होता है इसका क्रोमोसोम नंबर। आगे बढ़ते हैं, थर्ड कल्टीवेटेड स्पीसीज, ठीक है, थर्ड कल्टीवेटेड स्पीसीज, तीन कल्टीवेटेड स्पीसीज हैं, ऑफिशिनारम, बारबेरी एंड साइनेंस।
सैकरम साइनेंसिस है जिसको हम कहते हैं चाइनीज केन। क्या कहते हैं हम इसको? चाइनीज केन कहते हैं। ये जो चाइनीज केन है इसमें जनरली फाइबर कंटेंट ज्यादा होता है, ओके, और जो सुक्रोज कंटेंट है वो हमारे बारबेरी में तो कम होता है, लेकिन अगर मैं साइनेंस की बात करूं तो यहाँ पे मीडियम सुक्रोज कंटेंट होता है, ठीक है। और अगर मैं इसके क्रोमोसोम नंबर की बात करूं तो two N is equal to one hundred and eighteen होता है। कितना होता है chromosome number? Two N is equal to one hundred and eighteen, ठीक है, याद रहेगा, प्रीटी सिंपल। अच्छा, दो और स्पीसीज हैं जो जनरली कल्टीवेट नहीं किए जाते हैं, एक आपका स्पॉन्टेनियम है और दूसरा आपका रोबोस्टोम है। ये, ये दोनों क्या हैं आपके? ये दोनों आपके वाइल्ड स्पीशीज हैं जिनको कल्टीवेट नहीं किया जाता है। क्लियर? एक बार नजर डाल दो कि जो क्लासिफिकेशन है वो कैसा दिखता है। यहाँ पे क्लासिफिकेशन की बात करूं, एक आपका ट्रॉपिकल केन है जो आपका सैकरम ऑफिशिनैरम है, एक आपका इंडियन केन है जो यहाँ पे सैकरम बारबेरी और सैकरम साइनेंसिस है, तीसरा आपका वाइल्ड केन है जो स्पॉन्टेनियम और रोबोस्टम है, ठीक है। तीसरा क्या है यहाँ पे? वाइल्ड केन है जो स्पॉन्टेनियम और रोबोस्टम है, ठीक है। नेक्स्ट, अरे यार ये मेज का कैसे आ गया इसके बीच में, शुगर केन के बीच में? I am really sorry guys, ठीक है। अब आते हैं क्लाइमेट पे, ठीक है। शुगर केन क्या है? शुगर केन एक ट्रॉपिकल प्लांट है। क्या है शुगर केन? एक tropical plant. Just a minute, okay. So अगर मैं बात करूं यहाँ पे शुगर केन की, देखो पहली बात तो ये है कि एक ट्रॉपिकल प्लांट है, इसका मतलब क्या है कि जो ट्रॉपिकल रीजन में अच्छा ग्रो होता है। तो टेम्परेट रीजन वाले क्या करते हैं? टेम्परेट रीजन वाले क्या करते हैं? टेम्परेट रीजन वाले शुगर बीट ग्रो करते हैं। क्या करते हैं? शुगर बीट ग्रो करते हैं, ठीक है। और इस शुगर बीट से ये लोग शुगर एक्सट्रैक्ट करते हैं। क्लियर? तो नेक्स्ट अगर देखेंगे, it is a long duration crop. क्या है? एक लॉन्ग ड्यूरेशन क्रॉप है, काफी टाइम लगता है। आप अगर देखोगे मिनिमम, मिनिमम टाइम जो है वो 12 महीने का है। ओके, मिनिमम टाइम 12 महीने, जो कि आपका क्या है, स्प्रिंग सीजन का है, ठीक है। जो आपका स्प्रिंग सीजन का क्रॉप होता है, ओके, जिसको आप महाराष्ट्र मराठी में शुरू कहा जाता है। साल का शुरुआत हुआ है, शुगर केन क्रॉप के साथ शुरू होगा, 12 महीने का ये क्रॉप होता है, ठीक है। उसके बाद आपका 13 से 15 महीने का भी क्रॉप होता है, साथ ही साथ 16 से 18 महीने का भी क्रॉप होता है, ठीक है। तो इसका जो क्रॉप का ड्यूरेशन होता है ना, ये काफी लंबा चलता है। Very good evening Khirodri, welcome to the session. Best temperature suited for sugar cane. Sugar cane के लिए सबसे बेहतरीन क्या है? 28 से 32 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। और दो क्रॉप हम लोग पढ़ चुके हैं, पैडी का कितना था? 30 से 32 डिग्री सेल्सियस था, सेल्सियस था, ठीक है। तो जितने भी क्रॉप हमने पढ़े हैं तो उनमें से चार क्रॉप हमने पढ़े हैं, जो कि है हमारा पैडी, Wheat, maize, sugarcane आज पढ़ रहे हैं, ठीक है। ये तीनों के तीनों ही खरीफ क्रॉप है, सिर्फ ये है जो एक रबी क्रॉप है, ठीक है। तीनों के तीनों जनरली यहाँ पे खरीफ सीजन में किए जाते हैं, एक वीट है जो रबी सीजन में ग्रो किया जाता है, और ठीक है। अगर देन अब आगे बढ़ते हैं, best suited for sugar cane is 28 से लेके 32 डिग्री सेल्सियस फॉर राइपनिंग। लेकिन जब इसका राइपनिंग स्टेज आता है ना, उस टाइम पे रिलेटिवली लो टेम्परेचर, मतलब 28-32 डिग्री सेल्सियस नहीं चाहिए, थोड़ा सा कम टेम्परेचर चाहिए, ठीक है। सो ये टाइम है, ये टाइम है जब शुगर केन धीरे धीरे अब हार्वेस्ट होना चालू होगा, ठीक है। सो रिलेटिवली लो टेम्परेचर अभी नहीं, मतलब थोड़े टाइम बाद, मार्च अप्रैल, ठीक है, जगह जगह पे अलग अलग वेराइटीज अलग अलग सीजन के हिसाब से। For ripening relatively low temperatures in the range of 12 to 14 degree are desirable. 12 से लेके 14 डिग्री के बीच में यहाँ पे टेम्परेचर डिजायरेबल होता है। नेक्स्ट सॉइल की बात करते हैं थोड़ा सा, ठीक है। Sugar cane can be grown on all type in all types of soil ranging from sand loam to clay loam. आप देख सकते हो बेसिकली ये आपका क्ले है, ये आपका सैंड है, ये आपका सिल्ट है। ये देख सकते हो आप लोमी सॉइल है, यहाँ पे ब्लैक है ना, this black colour is basically due to organic matter generally. Sandy loam थोड़ा सा रेतीला होगा ऑब्वियसली, और आपका क्ले लोम थोड़ा सा क्ले जैसे प्रॉपर्टीज होंगे, ठीक है। सबसे बेस्ट तरीका है जानने का उसका प्लास्टिसिटी चेक करने का, ठीक है। Next, well drained loamy soil is best suited for sugar cane. Sugar cane के लिए आपको ड्रेनेज अच्छा होना चाहिए आपके सॉइल का, ठीक है। अगर बहुत ज्यादा क्ले हो गया सॉइल में, ड्रेनेज नहीं होगा तो यहाँ पे शुगर केन का जो रूट एरिया है वो खराब हो जाएगा। इसीलिए शुगर केन को हमेशा क्या किया जाता है, फरो मेथड ऑफ इरिगेशन से इरिगेट किया, किया जाता है। क्या किया जाता है, फरो मेथड ऑफ इरिगेशन से यहाँ पे इरिगेट किया जाता है। Okay, next optimum soil pH, ठीक है। ऑप्टिमम सॉइल पीएच यहाँ पे कितना चाहिए, 6.5 से लेके 7.5, कितना, 6.5 से लेके 7.5 तक चाहिए। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं गाइस, सीजन की बात करते हैं, ठीक है। अभी हमने थोड़ी देर पहले बात की थी, थोड़ा और यहाँ पे देख लेते हैं। देखो सीजन में तीन टाइप के यहाँ पे मेजर सीजन आते हैं, जो कि है स्प्रिंग, ऑटम और अधसाली या एकसाली, ठीक है। अधसाली, एकसाली, अरे अधसाली एकसाली एक जगह लिखा है। अब आप लोग इसको करेक्ट करो जरा, कौन सा अधसाली होगा कौन सा एकसाली होगा। यहाँ तो गलत टाइप हुआ है, अब आप मुझे बताओ कौन सा अधसाली होगा कौन सा एकसाली होगा, कौन सा अधसाली होगा कौन सा एकसाली होगा, बताओ। Come on come on answer, कौन सा अधसाली होगा कौन सा एकसाली होगा।
कम ऑन आंसर, फटाफट फटाफट। कौन सा अर्धसाली होगा इसमें से, कौन सा एक साली होगा? यहाँ तो गलत टाइप हुआ है। स्प्रिंग वाला क्या होगा? स्प्रिंग वाला क्या होगा बताओ? जो बता रहे हो ना, स्प्रिंग बता रहे हो नेहा, स्प्रिंग वाला क्या होगा? एक साल ही ट्वेल्व मंथ वाला, तो स्प्रिंग सही है ना, स्प्रिंग ही है ना एक साल ही, वेरी गुड। और अर्धसाली कौन सा होगा? अर्धसाली सिक्सटीन टू एटीन सही है, वेरी गुड, ठीक है। देखो एक हमारा स्प्रिंग या एक साली जिसको बोलते हैं, फरवरी से मार्च के महीने में इसकी प्लांटिंग की जाती है। प्लांटिंग जनरली नॉर्थ इंडिया में की जाती है और क्रॉप का ड्यूरेशन बारह महीने का रहता है। दूसरा अगर देखेंगे हम ऑटम का, सितंबर से लेकर अक्टूबर मंथ में प्लांटिंग की जाती है, नॉर्थ इंडिया में ही अगेन ये अडॉप्ट किया जाता है और यहाँ पे थर्टीन से लेकर फिफ्टीन मंथ्स की जो ये क्रॉप होती है। अधसाली यहाँ पे जुलाई से लेकर अगस्त के बीच में प्लांटिंग की जाती है और साउथ इंडिया में जनरली इसको अडॉप्ट किया जाता है, सोलह से लेकर अठारह महीने में इसको अडॉप्ट किया जाता है। क्यों ये टाइमिंग वेरिएशन इसलिए होता है क्योंकि हमें जो जनरली डिजायरेबल टाइम होता है इस क्रॉप का हार्वेस्टिंग का, वो फरवरी से लेकर मार्च के टाइम पे होता है, जब राइपनिंग अच्छे से हो पाए, ठंड का टाइम होगा, ठंड का टाइम होगा, राइपनिंग अच्छे से हो पाएगा, तो हमें फरवरी और मार्च के टाइम पे ये क्रॉप चाहिए, इसीलिए उसी हिसाब से यहाँ पे टाइमिंग्स को एडजस्ट किया गया है। क्लियर? नेक्स्ट गाइज, यहाँ पे आप देख पा रहे होगे, इसे कहते हैं हम सेट्स। क्या कहते हैं? सेट्स कहते हैं। ये जो सेट्स हैं गाइज, यहाँ पे आप क्लियरली देख पा रहे होगे, यहाँ पर एक ही आपको बड या आई के बारे में पता है, ठीक है, जो फ्रूटिंग बॉडी होता है ना शुगर केन में, उसको हम बड या आई कहते हैं। तो यहाँ पे आप क्लियरली देख पा रहे हो, यहाँ पर एक बड या आई है पूरे के पूरे सेट में। यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि वन टू थ्री है और यहाँ पर वन और टू है। इसे हम वन बडेड सेट कहते हैं जिसपे एक बड है। यहाँ दो बड है, इसको हम टू बडेड सेट कहते हैं। यहाँ वन टू थ्री बड है जिसको हम थ्री बडेड सेट कहते हैं, ठीक है। According to this one budded, two budded and three budded set, यहाँ पे क्या होता है, अलग अलग आपका प्लांटिंग का सेट का रेट होता है। जैसे हमारा सीड रेट होता है ना दूसरे क्रॉप्स में, उसी तरह यहाँ पे होता है सेट रेट, ठीक है। सेट क्या है? सेट है यहाँ पे प्रोपागेटिव मटेरियल, ठीक है, प्रोपागेटिव मटेरियल शुगर केन में, उसको हम सेट कहते हैं, ठीक है। अच्छा, शुगर केन के फ्लावर को क्या कहते हैं? शुगर केन के फ्लावर को तब तक आप लोग कमेंट देना, तब तक मैं सेट के बारे में बताता हूँ।
सीड रेट के बारे में बात करते हैं। Planted sets should have three buds of 10 to 12 months of age. कितने? 10 से 12 महीने वाले क्रॉप का यहाँ पे बड्स लेना चाहिए, उससे ज्यादा क, उससे कम लोगे तो यहाँ पे वो क्या होगा, जर्मिनेट नहीं होगा, ठीक है। सॉइल में इसको डाला जाता है और जहां पर आपको बड दिख रहा है वहां से नया प्लांट ग्रो करता है। ओके, सेट रेट देख लेते हैं। अगर थ्री बडेड सेट है, मतलब ये वाला सेट है, तो आपको पैंतीस हजार से लेके चालीस हजार सेट्स प्रति हेक्टेयर लगाने पड़ेंगे। हर एक हेक्टेयर थर्टी फाइव थाउजेंड से लेके forty thousand sets per hectare. Okay, arrow, very good, very good Khirodri Diksha, arrow कहते हैं, ठीक है। और जो वो इमरजेंस ऑफ इन्फ्लोरेसेंस, इन्फ्लोरेसेंस जब निकलता है उसको एरोविंग कहते हैं, ठीक है। मैं स्टार्टिंग में छोड़ गया हूं पीपीटी में, ठीक है। नेक्स्ट, टू बडेड, अगर दो बर्ड्स हैं, ठीक है, इसकी तरह दो बर्ड्स हैं, तो यहाँ पे अस्सी हजार सेट्स पर हेक्टेयर चाहिए। कितने चाहिए? अस्सी हजार सेट्स पर हेक्टेयर, ठीक है। तीसरा है अगर एक ही बर्ड है तो यहाँ पे एक लाख बीस हजार सेट्स पर हेक्टेयर चाहिए, ठीक है। So depending on the bud, जो आपका सेट रेट है या फिर जो आपका सीड रेट है वो चेंज हो जाता है। Got it. Next, saline soil is unfit for sugarcane cultivation. Sugarcane cultivation के लिए सैलाइन सॉइल बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। सॉइल सैलाइन होगा तो सुक्रोज की जो क्वालिटी है वो खराब हो जाएगी। दूसरा चीज क्या है गाइस, मुझे क्वेश्चन बताना। ओके, सो यहाँ पे मैं आप लोगों के लिए हर एक पॉइंट पे कुछ ना कुछ क्वेश्चन मैंने रखा है जो मैंने पीपीटी में नहीं डाला है, ठीक है। मुझे वो फर्टिलाइजर बताओ जो जनरली शुगर केन के लिए ऑप्टिमम होता है। शुगर केन के लिए कौन सा फर्टिलाइजर ऑप्टिमम होता है? आंसर्स जल्दी जल्दी आंसर्स दो। शुगर केन के लिए कौन सा फर्टिलाइजर ऑप्टिमम होता है? What will be the answer? Sugar cane के लिए कौन सा फर्टिलाइजर ऑप्टिमम होता है? आंसर। यार अगर ये छोटे छोटे क्वेश्चंस का आंसर नहीं दे पाओगे तो कैसे चलेगा बताओ? नाइट्रोजन, K2SO4। अच्छा मैंने मैंने अच्छा ओके, मेरी गलती, मुझे पूछना चाहिए था पोटेशिक फर्टिलाइजर। पोटेशिक फर्टिलाइजर में K2SO4 is the optimum या बेस्ट सूटेड फर्टिलाइजर, ठीक है। क्यों, क्यों, what is the main reason? Because अगर आप KCl यूज करोगे तो इसका जो क्लोरीन है वो सुक्रोज कंटेंट, सुक्रोज क्वालिटी को खराब कर देगा, ठीक है, इसलिए K2SO4 is the best. Next आते हैं गाइस प्लांटिंग मेथड्स पे। प्लांटिंग मेथड्स पे आते हैं। पहला है हमारे पास फ्लैट बेड मेथड। क्या है हमारे पास पहले? फ्लैट बेड मेथड। कहां पे यूज होता है? नॉर्थ इंडिया में यूज होता है। जो फरो क्रिएट किया जाता है, जो फरो यहाँ पे बनाया जाता है ताकि सेट्स को यहाँ सेट्स को प्लांटिंग की जा सके, वो फरो यहाँ पे से, आ, काफी शैलो होता है, मतलब जो डेप्थ होता है फरो का वो काफी कम होता है। 75 टू 90 सेंटीमीटर की स्पेसिंग होती है और डेप्थ 8 टू 10 सेंटीमीटर का होता है। क्यों यहाँ पे कम डेप्थ रखा जाता है? क्योंकि जो कोस्टल एरिया होता है जनरली वहां पे बहुत हवा चलती है, ठीक है, और उस हवा से बचाने के लिए शुगर केन को काफी काफी डेप्थ में प्लांटिंग की जाती है। लेकिन यहाँ पे हवा चलने की टेंशन तो है नहीं, तो ऑब्वियसली हम शुगर केन को जो है, शुगर केन का जो सोइंग डेप्थ है उसको थोड़ा सा यहाँ पे हम कम रख सकते हैं। ओके, सो 8 से लेके 10 सेंटीमीटर का अगर यहाँ पे डेप्थ रहेगा तो कोई इश्यू नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट अब आते हैं गाइज हम लोग रिज एंड फरो पे। किस पे? Ridge and furrow. अगर हम लोग रिज एंड फरो पे आएंगे गाइस तो इसको हम कहाँ यूज करते हैं? सदर्न इंडिया में यूज करते हैं। कहाँ? सदर्न इंडिया। अगर हम लोग इस सदर्न इंडिया में क्यों यूज होता है? क्योंकि सदर्न इंडिया में जो कोस्टल रीजन्स रहता है वहां पे हवा ज्यादा चलता है, इसलिए basically deep furrow with 10 to 15 centimetre depth is made, ठीक है, और एंड टू एंड मेथड, मतलब जो सेट्स होते हैं ना वो एकदम चिपका चिपका के रखे जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट ट्रेंच मेथड, ठीक है, ट्रेंच मेथड के बारे में बात करते हैं। Used in coastal areas, again ये कोस्टल एरिया, ये, ये कोस्टल एरियाज में यूज किया जाता है और डीप यू शेप्ड का ट्रेंच होता है, ठीक है। देखो वहां पे 10 टू 15 सेंटीमीटर डेप्थ था, लेकिन यहाँ पे 20 टू 20 सेंटीमीटर डेप्थ है, काफी ज्यादा डेप्थ पे इसको प्लांट किया जाता है। कहां पर? कोस्टल एरियाज में। तो अगर आपको एग्जाम में पूछा जाए कि कोस्टल एरियाज के लिए कौन सा प्लांटिंग मेथड सबसे बेस्ट है, तो आपका आंसर यहाँ पे क्या होना चाहिए? Trench method. गाइज नेक्स्ट है आपका डिस्टेंट प्लांटिंग। क्या है distant planting? Developed at IISR Lucknow. कहाँ डेवलप होता है? आईआईएसआर लखनऊ में डेवलप हुआ था, Indian Institute of Sugarcane Research. Okay, single budded sets को नर्सरी में यहाँ पे प्लांट किया जाता है। क्या किया जाता है? सिंगल बडेड सेट्स को नर्सरी में प्लांट किया जाता है। ओके, एंड फिर इसको ट्रांसप्लांट किया जाता है। फिर आता है गाइस रायंगन्स मेथड, या फिर कुछ को कई कई जगह पे रायंगन्स मेथड जी यू भी मेंशन हुआ रहता है। इसको हम जनरली गैप फिलिंग के लिए यूज करते हैं। क्या करते हैं? गैप फिलिंग के लिए, ठीक है। मतलब कहीं पे अगर प्लांट छूट गया तो प्लांट छूट गया तो क्या हो जाएगा? प्लांट छूट जाएगा तो प्लांट का पॉपुलेशन कम हो जाएगा। अगर प्लांट का पॉपुलेशन कम हो गया तो अल्टीमेटली फिर क्या होगा यहाँ पे?
प्लांट का पॉपुलेशन कम हुआ तो क्या होगा बताओ? प्लांट का पॉपुलेशन कम हुआ तो यील्ड भी कम होगा ना, प्रोडक्शन कम होगा ना। Clear? Next, higher dose of nitrogen enhances vegetative growth. ठीक है, अगर आप ज्यादा नाइट्रोजन का डोज दोगे तो आपका वेजिटेटिव ग्रोथ तो अच्छा होगा, लेकिन सुक्रोज कंटेंट कम होगा। क्या हमें वेजिटेटिव ग्रोथ अच्छा चाहिए? नहीं ना, हमें तो सुक्रोज कंटेंट चाहिए, इसलिए नाइट्रोजन का कंटेंट ऑप्टिमम रखा जाता है। राइपनिंग के टाइम पे नाइट्रोजन नहीं दिया जाता है, ओके। और आपका जो रैटून क्रॉप है उसमें 20% कम नाइट्रो, सॉरी रैटून क्रॉप में 20% ज्यादा नाइट्रोजन दिया जाता है, ठीक है। और रैटून क्रॉप की जो मैच्योरिटी है वो क्या होती है? हमेशा जल्दी होती है, ठीक है, अर्ली होता है, रैटून क्रॉप जल्दी मैच्योर हो जाता है, ओके। सर ट्रेंच मेथड में थोड़ा लेट से प्लांट इमर्ज होंगे कंपेयर टू फ्लैट बेड। देखो ट्रेंच मेथड में प्लांट थोड़ा सा लेट से इमर्ज होंगे, मतलब ऑब्वियसली आप डेप्थ में डाल रहे हो तो जो प्लांट की विजिबिलिटी होगी जर्मिनेशन की वो थोड़ी लेट से होगी, वो तो ठीक है। अच्छा मुझे ये बताओ, एक बढ़िया सा क्वेश्चन है, दिमाग लगाना, ठीक है। अगर हम ज्यादा डेप्थ पर प्लांट प्लांटिंग करेंगे, ठीक है, तो जो रेडिकल और प्लूमुल है, जो सूट और रूट पार्ट है, क्या वो शूट पार्ट है जो क्या वो पुश करके ऊपर आ पाएगा 20-25 सेंटीमीटर के अंदर से? अगर आ पाएगा तो क्या रीजन है, कैसे आ जाता है, मुझे जरा बताओ फटाफट, दिमाग लगाओ जरा, अपना अपना दिमाग को दौड़ाओ। एग्रीकल्चर में ऐसा कोई चीज नहीं है जिसके लिए आप वाई नहीं पूछ सकते हो, ठीक है। इवन मैं आपको बताऊं वेराइटीज के नाम के भी रीजन होते हैं, लेकिन हाँ हम लोगों को हम लोगों को जरूरत नहीं होता है, इसलिए हम पढ़ते नहीं है, ठीक है, कि इस वैरायटी को क्यों ऐसा नाम दिया गया, इस ब्रीड को क्यों ऐसा नाम दिया गया, एनिमल ब्रीड को हम लोग पढ़ते नहीं है क्योंकि हमको इस टाइप का क्वेश्चन पूछा नहीं जाता है, ठीक है। लेकिन अगर आप जानने की कोशिश करोगे ना, हर एक वेराइटी, हर एक ब्रीड का नाम ऐसा क्यों है, literally there is a why for everything, ठीक है। बताओ बताओ बताओ, खिरोद्दीन ने बढ़िया से क्वेश्चन पूछा है, अब मुझे आप लोग ये बता दो फटाफट आंसर्स गाइस। कैसे आ जाता है 20-25 सेंटीमीटर से ऊपर? जब यहाँ पे 15 सेंटीमीटर 10 सेंटीमीटर पे प्लांटिंग की जाती है, वहां 25 सेंटीमीटर से शूट पार्ट कैसे ऊपर आ जाता है? एनीवन, थोड़ा दिमाग लगाओ यार। चलो मैं एक छोटा सा हिंट देता हूं। जहां पे 8 से 10 सेंटीमीटर में प्लांटिंग की जाती है वो नॉर्थ इंडिया में होता है, जहां पे आपका 25 सेंटीमीटर में प्लांटिंग की जाती है वो कोस्टल एरिया में होता है। अब बताओ, सोचो सोचो, मेरे क्लास में सोचो, वो सोचोगे कि सर सब कुछ चम्मच में भर के दे देंगे, हम खा लेंगे और एग्जाम में जाके उल्टी करके आ जाएंगे, भाई ऐसा नहीं चलेगा मेरे क्लास में। आपको दिमाग दौड़ाना पड़ेगा, आपको जितना यहाँ पे मैं आप लोगों के लिए कर रहा हूं उतना ही आप लोगों को अलर्ट रहना पड़ेगा, ठीक है।
देखो गाइस सीधी सी बात है, यहाँ पर जो भी आप पढ़ोगे, ठीक है, जिन लोगों ने पेड बैच में एडमिशन लिया है फाउंडेशन कोर्स में, वहां पर तो उनको ज्यादा ही कंटेंट मिलेगा, ऑब्वियस सी बात है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आपको कंटेंट मिल रहा है ना, तो आपको अगर, अगर आप पेड बैचेस में नहीं जा रहे हो तो आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा मेहनत करना पड़ेगा, आपको अपना कंटेंट फिर फिल्टर करना पड़ेगा। अगर यहाँ पे आप फिफ्टी परसेंट पढ़ रहे हो तो बाकी का फिफ्टी परसेंट आपको जाके खुद से फिल्टर करना पड़ेगा, ठीक है। आप अगर सिर्फ यूट्यूब क्लास के भरोसे में रह जाओगे फिर तो दिक्कत हो जाएगा ना, इजंट it sir? इसलिए डिफरेंट वेराइटीज होंगे जिसमें हाइपोकोटाइल लेंथ ज्यादा होगा। हम्म, हाँ पॉसिबल है। Next temperature and moisture. Sir soil texture का डिफरेंस है दोनों जगह के सॉइल्स में, लेमैन, ठीक है यार। जनरली आप देखोगे एक जगह पे क्लेई सॉइल होगा, एक जगह पे यार कोस्टल एरिया है मतलब पक्का सैंडी सॉइल होगा, नो डाउट, ठीक है। अब सैंडी लोम हुआ मतलब थोड़ा सा पुश करके निकलना इजी हो जाता है। ग्राउंडनट क्यों सैंडी सॉइल में ग्रो किया जाता है, क्यों आप ग्राउंडनट क्ले सॉइल में ग्रो नहीं कर सकते हो? आंसर दे सकते हो? आंसर दो तो जरा मुझे, मैं देखूं कितना दिमाग लगाते हो। ग्राउंडनट क्यों आप लोग क्ले सॉइल में ग्रो नहीं कर पाओगे, व्हाट इज द रीजन? अगर मैं पूरा का पूरा कंप्लीट क्ले सॉइल में ग्राउंडनट को सोइंग करूंगा तो ग्राउंडनट क्यों उसमें शायद जर्मिनेट हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ग्रो नहीं हो पाएगा, क्यों? प्रोडक्शन नहीं होगा। एनीवन, एनी रीजन क्यों प्रोडक्शन नहीं हो पाएगा, बताओ। एनीवन, एनी रीजन क्यों प्रोडक्शन नहीं हो पाएगा? कोस्टल एरियाज की सॉइल्स लूज होती है इसलिए जर्मिनेशन जल्दी हो जाता है। मान लो मैंने आपको और एक कंडीशन दिया कि ग्राउंडनट जर्मिनेट हो गया क्ले सॉइल में, लेकिन फिर भी ग्राउंडनट प्रोडक्शन नहीं हो पाएगा, क्यों? What is the reason? मान लो ग्राउंडनट जर्मिनेट हो गया क्ले सॉइल में लेकिन प्रोडक्शन नहीं हो पाएगा, प्लांट ग्रो भी हो गया लेकिन प्रोडक्शन नहीं हो पाएगा। बताओ बताओ बताओ, देखूं तो कितना नॉलेज स्ट्रांग है agriculture का। थोड़ा मैं भी तो सीख लूं यार तुम लोगों से। वन वे कम्युनिकेशन थोड़ी है, टू वे होना चाहिए। कम ऑन, क्या हो सकता है इसका answer? Episode. What is pegging? What is pegging? Pegging क्या है? What is pegging? Pegging क्या है? Anyone, what is pegging? Pegging में प्रॉब्लम होगा। वेरी गुड खिरोदरी, मेरे लिखने से पहले वैसे खिरोदरी ने आंसर दे दिया था, मैंने देखा नहीं था, ठीक है, यहां पे पहले ही आंसर आ गया था। पेगिंग में प्रॉब्लम होगा, ठीक है। पेगिंग है क्या?
Emergence of peg, emergence of, sorry, insertion of peg, यहाँ पे इमरजेंस नहीं, यहाँ पे insertion, insertion of peg in soil, यही तो कहते हैं पेगिंग। अब ये हो ही नहीं पाएगा क्ले सॉइल में, क्ले सॉइल इतना हार्ड होगा कि भाई साहब पेगिंग होगी नहीं तो कैसे करोगे? सॉइल को एकदम सॉफ्ट करोगे तो वो अलग बात है, बाकी नॉर्मल सॉइल में तो हो, नॉर्मल क्ले सॉइल में तो हो ही नहीं पाएगा, बात वहीं खत्म हो जाती है। ठीक है, समझ में आया? इजी है, कोई ये तो नहीं बोलोगे कि डिफिकल्ट है, ठीक है। सो बेसिकली अब हम लोग यहाँ पर आते हैं, एक तो हो गया आपका higher dose of nitrogen enhance vegetative resulting in reduce sucrose content. Application of nitrogen fixing azospirillum and phosphate solubilizing bacteria, जो कि फॉस्फोबैक्टीरिया है, were found to reduce the requirement of chemical fertilizer to the extent of 25%. 25% तक केमिकल फर्टिलाइजर का रिक्वायरमेंट को कम कर देता है। और साथ ही साथ अगर आप रेटून क्रॉप ले रहे हो, यहां पे 20% मोर नाइट्रोजन का रिक्वायरमेंट होता है। मैच्योरिटी की बात करें तो रेटून क्रॉप जल्दी मैच्योर हो जाता है, क्यों? क्योंकि जर्मिनेशन का टेंशन तो रहता है नहीं, ठीक है, जर्मिनेशन का क्लियर, हाँ, मूंग, यहाँ पे 20% मैच्योरिटी में जर्मिनेशन का टेंशन तो रहता है नहीं, तो इजीली जो है हो जाता है। आगे बढ़ते हैं। तो गाइज जो इसका मेन फेज है ना आपका इरिगेशन फेज शुगर केन का, उसमें है आपका एक तो जर्मिनेशन फेज, एक आपका फॉर्मेटिव फेज, एक आपका ग्रैंड फेज, एक आपका मैच्योरिटी फेज, ठीक है। Germination phase generally 0 to 60 days after planting, planting करने के 0 से लेके 60 दिन तक, ठीक है, ओके, 0 से लेके 60 दिन तक। Sandy soil is best, very good Madhu, ठीक है। सो uh, यहाँ पे germination phase 0 to 60 days का है। फॉर्मेटिव फेज की बात करूं 60 से लेके 130 दिन का है, 60 to 130 days. Good evening Rahim, welcome to the session. Grand phase की बात करूं तो 130 से लेके 250 डेज आफ्टर प्लांटिंग का होता है, और मैच्योरिटी फेज 250 से लेके 365 डेज आफ्टर प्लांटिंग का होता है। क्लियर, ये चीज समझ में आया? अब अगर मैं बताऊं आपको कि गाइज इसमें तो चारों के चारों इरिगेशन फेज दे रखे हैं, हम लोगों ने अभी तक सारे चीजों में क्रिटिकल स्टेज पढ़ा है, ठीक है। क्या है, सारे चीजों में क्रिटिकल स्टेज में पढ़ा है। पैडी में पढ़ा है बूटिंग, व्हीट में पढ़ा है आपका सीआरआई स्टेज, मेज में पढ़ा है टैसलिंग एंड सिल्किंग। तो यहाँ पे क्रिटिकल फेज क्या है, एरोविंग तो नहीं है, ठीक है। शुगर केन के इन्फ्लोरेसेंस को क्या कहते हैं, एरो कहते हैं। जो एरो निकलता है ना, जो इमरजेंस का प्रोसेस होता है ना एरो का, इसको एरोविंग कहते हैं, ओके। तो guys germination phase, formative phase, grand phase और मैच्योरिटी फेज, इन चारों फेजेस में ओके जो सबसे कॉमन चीज रहता है वो क्या है, देखो जीरो टू, जो सॉरी जो क्रिटिकल फेज है वो है आपका फॉर्मेटिव फेज। कौन सा है, फॉर्मेटिव फेज, जो कि 60 से लेके 130 डेज आफ्टर सोइंग आता है। Most critical stage for irrigation is formative stage.
फॉर्मेटिव स्टेज और जहां पे टिलरिंग होता है, टिलर्स, टिलर्स निकलते हैं, tillering and grand phase are the most sensitive to water stress, ठीक है। तो जो आपका फॉर्मेटिव स्टेज है उसके बाद जो ये ग्रैंड फेज है ना, ये भी उसी तरह सेंसिटिव है वाटर के स्ट्रेस को। मतलब इन दोनों फेज में आपका वाटर स्ट्रेस नहीं होना चाहिए, और अगर बहुत ज्यादा शॉर्टेज है तो एटलीस्ट फॉर्मेटिव फेज में तो बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, हाउ टू जज शुगर केन मैच्योरिटी। शुगर केन मैच्योरिटी को हम कैसे जज कर सकते हैं? देखो, arrowing and plants growth is stopped, ठीक है, एरोइंग नहीं होता है, इन्फ्लोरेसेंस नहीं निकलते हैं, और साथ ही साथ प्लांट का जो ग्रोथ है, जो प्लांट बढ़ता रहता है ना, चाहे वो हाइट में हो या मोटाई में हो, तो वो जो है कम हो जाता है, नहीं होता है, ठीक है, ग्रोथ नहीं होता है। केन बिकम्स ब्रिटल, क्या हो जाता है, केन यहाँ पे ब्रिटल हो जाता है, मतलब अगर आप केन को तोड़ने की कोशिश करोगे ना तो वो इजीली टूट जाएगा, ठीक है। और जनरली क्या होता है, जब तक मैच्योर नहीं होता है केन टूटता नहीं है, या तो मुड़ जाएगा लेकिन टूटेगा नहीं, ठीक है। Next, brittle produces metallic sound, टूटने पे मेटेलिक साउंड आएगा and breaks easily at nodes, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट यही होता है, ओके। हम, मैंने भी देखा है ये चीज, फार्मर्स क्या करते हैं, एक शुगर केन काटते हैं और उसको ऐसे लेके उसका जो नोड एरिया है ना उसको ऐसे पैर से तोड़ देते हैं। तो जैसे ही पैर से तोड़ देते हैं ना, अगर वो इजीली टूट जाता है तो वो म, क्या बोलते हैं, सिम्टम ये होता है कि मैच्योर हो गया क्रॉप, ठीक है, होता है। येस बोनी, ग्लूकोज परसेंटेज और ब्रिक्स रीडिंग भी होता है, फेलिंग सोल्यूशन का टेस्ट भी होता है। सो ब्रिक्स या ब्रिक्स हाइड्रोमीटर या refractometer reading is between 18 to 20%, ठीक है। एक, अ, रिफ्रैक्टोमीटर होता है, उस पर छोट-, थोड़ा सा ड्रॉप रखा जाता है शुगर केन का जूस का, और उससे जो रीडिंग आता है ना उसके हिसाब से यहाँ पे मैच्योरिटी को एस्टिमेट किया जाता है। फेलिंग सोल्यूशन जो कि ग्लूकोज कंटेंट है वो 0.5% से कम होना चाहिए जब टेस्ट किया जाए, ठीक है, ओके, जब, जब यहाँ पे टेस्ट किया जाए, क्लियर। फेलिंग सोल्यूशन की बात हो रही है, ओके। और इसी के साथ आपका शुगर केन होता है कंप्लीट, ओके। और क्या क्या चीज मैंने नहीं लिखा था, एरोविंग, एरोविंग जो है, क्या एरो क्या है यहाँ पे, इन्फ्लोरेसेंस है, और जो ये इन्फ्लोरेसेंस है इसको हम कहते हैं एरोविंग। क्या कहते हैं इसको हम, एरोविंग, बेसिकली जो इन्फ्लोरेसेंस इमर्ज होता है, ठीक है। साथ ही साथ एक चीज मैंने यहाँ पे और नहीं बताया है, मुझे फटाफट बता दो बाय प्रोडक्ट्स। बाय प्रोडक्ट्स क्या है शुगर केन के? Come on answer, what are the different by products of sugar cane, बताओ। Come on guys answer, what are the different by products of sugar cane, बताओ बताओ बताओ। डिफरेंट बाय प्रोडक्ट्स क्या है शुगर केन के? शुगर केन के बाय प्रोडक्ट्स क्या, क्या है अलग अलग? I am waiting, I am waiting, waiting, waiting.
लाइट बहुत गर्म हो गया, ये स्टूडियो में काम करना बड़ा दिक्कत है। Molasses, baggage, Ganesh is saying baggage, Boni is saying molasses. Okay, let's note down baggage, molasses and और क्या है, बस दो, बैगेज, मोलासेस और क्या है? Very good, very good Ragini and Ganesh. Press mud, press mud. एक और, एक और, एक और किसी को पता है? चीनी गुड़। अरे चीनी गुड़ तो प्रोडक्ट है ना गंधर्व, मैं तो उसकी बात कर रहा हूं यहाँ पे बाय प्रोडक्ट, ठीक है। ये तो मेन प्रोडक्ट हो गया, चीनी और गुड़ तो मेन प्रोडक्ट हो गया। Very good Neha, very good. Cane top, ठीक है, क्या होता है केन टॉप? अब मैं बता देता हूं यार ये है क्या चीज। यहां से स्टार्ट करते हैं। हमें क्या चाहिए शुगर केन के क्रॉप में, जरा एक बार देख लेते हैं। कि पहला वाला स्लाइड ओपन करते हैं। क्रॉप कहाँ गया, ये रहा, ये ये वाला देखते हैं। तो गाइस देखो यहां पर आप लोग देख रहे हो ये पूरा का पूरा शुगर केन है, राइट, ओके। ये मान लो केन यहां से स्टार्ट है, तो अगर आप यहां से काटोगे ना आपको तो ये वाला पोर्शन चाहिए, ये तो पूरा लीव्स है, ये तो नहीं चाहिए। इसको हम कहते हैं केन टॉप। क्या कहते हैं? केन टॉप, ठीक है। जब आप शुगर केन को रिफाइन करते हो तो जो इंप्यूरिटीज होती हैं वो नीचे बैठ जाती हैं, ठीक है, सेटल हो जाती हैं, सेडिमेंट हो जाती हैं, उसको हम कहते हैं फिल्टर मड। क्या कहते हैं उसको? फिल्टर मड कहते हैं, ठीक है। कहां चला गया, ये रहा। ओके, सो जो इंप्यूरिटीज नीचे बैठ जाती हैं उसको हम कहते हैं फिल्टर मड। कहां चला गया फिल्टर, सॉरी प्रेस मड या फिल्टर मड कहते हैं, ठीक है। दूसरा होता है आपका मोलेसेस, ठीक है। जब आप बार बार रिफाइन करते जाते हो ना तो एक ब्लैक कलर का लिक्विड प्रेसिपिटेट हो जाता है जिसमें से आप शुगर और ज्यादा क्रिस्टलाइजेशन नहीं कर सकते। शुगर केन का शुगर केन कैसे, शुगर केन से शुगर कैसे बनता है? क्रिस्टलाइजेशन के, क्रिस्टलाइजेशन के प्रोसेस से। तो क्रिस्टलाइजेशन नहीं है, मोलेसेस से ही रागिनी बनेगा फिर गैसोहॉल वगैरह, ठीक है। नेक्स्ट आपका आता है बैगेज, मतलब शुगर केन जूस एक्सट्रैक्ट करने के बाद जो फाइबर बच जाता है उसको हम कहते हैं बैगेज। गॉट इट? समझ में आ गया? शुगर केन में कोई डाउट? कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो, हमारे पास टाइम है। एंड गाइज अगर आप अपनी तैयारी को लेके सीरियस हो तो मैं आप, मैंने वैसे तो कभी ज़्यादा एम्फोसाइज किया नहीं है, लेकिन आप लोग जो है इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान रख सकते हो। Agriculture का फाउंडेशन कोर्स जो है आप ही लोगों के लिए स्टार्ट किया गया है। आप अगर कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, मैं बता देता हूँ आपको, जो आपको कंप्लीट agriculture है ना वो आपको फाउंडेशन कोर्स में ही मिलेगा, ठीक है।
आपको यूट्यूब पे हम कंटेंट दे रहे हैं, लेकिन जितना दे सकते हैं उतना ही दे रहे हैं। बाकी जो पूरा कंटेंट है वो यहाँ पे agriculture के फाउंडेशन कोर्स में से मिलेगा, ठीक है। जो ये फाउंडेशन कोर्स है ये वीडियो लेक्चर, वीडियो कोर्स है, मतलब इसमें आपका हर दिन के फैकल्टीज के वीडियोस अपलोड होते जाएंगे और आपको हफ्ते में लाइव डाउट क्लियरिंग क्लासेस मिलेंगे। इसका फायदा क्या है, क्यों लाइव क्लासेस नहीं, लाइव क्लासेस की जगह वीडियो कोर्स क्यों? देखो वीडियो कोर्स में एक फायदा आपको क्या हो जाएगा, बेसिकली जब आप आपके पास आप बहुत सारे लाइव क्लासेस हो जाएंगे ना तो आप टाइम पे देख नहीं पाओगे, ठीक है। वीडियो कोर्स में क्या है कि जब भी, भी हमें खाली टाइम मिलता है हम आपके लिए एक पर्टिकुलर टॉपिक के साथ क्लास स्टार्ट करते हैं। लाइव क्लास में क्लास वन, क्लास टू, क्लास थ्री ऐसे चलता है। मान लो आज, आज कुछ टॉपिक गया, आज का क्लास थर्टी मिनट्स का हुआ, कल का क्लास एक घंटे में कंप्लीट नहीं हो रहा है। लेकिन वीडियो कोर्स में क्या फायदा है, मान लीजिए मैंने एक टॉपिक ले लिया और वो टॉपिक डेढ़ घंटे का है, तो आपको डेढ़ घंटे का क्लास एक ही वीडियो में मिलेगा। मान लीजिए मैंने एक टॉपिक लिया, उसका क्लास सिर्फ तीस मिनट का है, तो आपको जो टॉपिक दिखेगा अंदर उसी का ही क्लास मिलेगा और वो भी ऐसे बोर्ड से मिलेगा, ठीक है, ऐसे बोर्ड से मिलेगा, वो कोने में बैठ के नहीं मिलेगा, ठीक है। जैसे कोने में बैठ के पेड बैचेस होते हैं ना, वैसे नहीं मिलेंगे, ऐसे बोर्ड से आपको प्रॉपर क्लास मिलेगा जिससे आपका जो एक्सपीरियंस है वो बेहतरीन होगा, ओके। और साथ ही साथ आपको डाउट क्लियरिंग क्लासेस भी मिलेंगे जो बेसिकली आपको हेल्प करेंगे, uh, जो भी आपने हफ्ते भर में पढ़ा होगा, जो भी आपका डाउट होगा, आप एक दो घंटे बैठ के हर एक फैकल्टी के साथ उस डाउट को क्लियर कर सकते हो, okay. Sir by product used for fertiliser बता देता हूं। तो Ganesh is asking which bio which which bio which by product is used for fertiliser. Press mud. Press mud is used as a fertilizer, लेकिन but but generally it is not used. क्यों? क्योंकि इसकी जो डाइजेस्टिबिलिटी है ना ये बहुत कम है। आप इसको एज अ फर्टिलाइजर और एनिमल फीड भी यूज कर सकते हो, लेकिन हम यूज क्यों नहीं करते हैं, इसका जो डाइजेस्टिबिलिटी है वो बहुत कम है। एनिमल्स खा के इसको डाइजेस्ट नहीं कर पाएंगे और सॉइल में ये डिकम्पोज नहीं हो पाएगा, काफी टाइम तक पड़ा रहेगा। खिरोदरी पूछ रही है ओडिशा में जो मिश्री बोलते हैं वो किस प्रोडक्ट का होता है, ठीक है। सो देखो गाइस, जस्ट अ मिनट, ताड़, ताल भी कहते हैं, ताड़ या ताल कहते हैं I guess UP Bihar में, ठीक है। सो वो जो पेड़ होता है ना उसका जो सैप है, ठीक है, उसको मिक्स किया जाता है इसके साथ मिश्री को बनाने के लिए। मिश्री का इंग्लिश भी हो, इंग्लिश के मिश्री का जो इंग्लिश होता है ना वो होता है रॉक शुगर, ठीक है, रॉक शुगर कहते हैं। एक और नाम भी कुछ है मुझे याद नहीं आ रहा है, ठीक है, रॉक शुगर और एक uh, क्या कहते हैं यार मिश्री को, कैंडी शुगर, ठीक है, rock sugar and candy sugar कहते हैं, ठीक है, रॉक शुगर भी कहते हैं, कैंडी शुगर भी कहते हैं, ठीक है। और जनरली क्या होता है कि इसको बड़े-बड़े क्या बोलते हैं, पहले तो क्रिस्टल क्रिस्टल की बनाया जाता है इसको डीकलराइज करके, और फिर इसको तोड़ के, जो आपके मतलब मिश्री का कोई शेप नहीं होता है जनरली, इसको तोड़ देते हैं, तोड़ के जो है आ, इसको मार्केट में बेचा जाता है। उड़ीसा नहीं खिरोदरी, हर एक जगह पे मिश्री मिलता है, चाहे आप आ, क्या बोलते हैं यूपी में आओ, बिहार में आओ, सेम नाम से जाना जाता है, मिश्री ही बोलते हैं, ठीक है। और कोई डाउट है किसी का? और कोई डाउट है या सारा डाउट क्लियर हो गया? और कोई डाउट है या सारा डाउट क्लियर हो गया? तो गाइज इसमें नए वीडियो लेक्चर, मतलब Pushkar sir, Meenakshi ma'am, Heena ma'am, हमारे वीडियो लेक्चर्स 20 फरवरी से ऐड होना चालू हो जाएंगे। आप चाहे कोई एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, इसमें एनरोल कर सकते हैं। इसमें आपको सब कुछ मिलेगा, ऐसा कोई चीज होगा नहीं इसमें जो बेसिकली आपको मिलेगा नहीं, ठीक है। चाहे वो A S O, S O F O हो, आई सी आर हो, F S S A I हो, स्टेट एग्री एग्जाम हो, हर एक चीज में। इसको आप एनरोल करने के लिए आप Y two nine one A का कोड अभी भी यूज कर सकते हैं। एक बार चेक कर लेता हूँ, हाँ Y two nine one A का कोड अभी भी इसमें यूज कर सकते हैं। जो आपको जनरली 5500 में मिल रहा था वो 4800 में मिल रहा है, प्लस एप्लीकेशन से परचेस कीजिएगा तो 239 का एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी यहाँ पे मिल जाएगा। सो लगभग लगभग 4550 का जो है ये बैच आपको मिल जाएगा। Okay, so I would recommend कि अगर आप लंबी तैयारी करना चाहते हैं, एक साल इसकी वैलिडिटी है, देन गो फॉर इट, ठीक है। इससे बेहतरीन चीज और कुछ भी नहीं। और, और हाँ, एक और चीज, एक और चीज, जैसे जैसे एग्जाम नोटिफिकेशन आते जाएंगे ना, ठीक है, उसके लिए जो मॉक रिवीजन वगैरह है ना, उसके लिए भी हम इसमें क्लासेस लेंगे। फिर आपको, आपको थ्योरी क्लासेस मिल गए, लेकिन मान लो NABARD, मान लो एफसीआई, एफसीआई में तो जनरली agronomy सॉइल साइंस ही ज्यादा आता है, ठीक है, तो उसमें सिर्फ और सिर्फ agronomy के सॉइल साइंस के रिवीजन क्लासेस होंगे, ठीक है, मॉक वन लाइनर के पैटर्न में। तो जैसे जैसे एग्जाम्स आएगा ना, इसमें लाइव क्लासेस भी ऐड होते जाएंगे, ठीक है। बहुत ही बेनिफिशियल है ये वीडियो कोर्स। जनरली ये वीडियो कोर्स adda247 प्लेटफॉर्म पे दूसरे चैनल, दूसरे सब्जेक्ट में चलता है। Agriculture में जनरली वीडियो कोर्स का थोड़ा सा पॉपुलैरिटी है नहीं, मतलब लोगों को कॉन्सेप्ट नहीं पता है, बट I would say कि this is the best thing if you are aiming for any agriculture exams, ठीक है। तो गाइस मेक श्योर कि आप इसमें एनरोल कर रहे हैं। एनरोल करते वक्त Y two nine A nine one A code use करना मत भूलिएगा। Okay, so let's meet in the uh, sir, e-books are printable or not? No Ganesh, e-books cannot be printed, ठीक है। आरुषि, varieties of sugarcane छूट गया ना, चलो मैं वेराइटीज का ना एक अलग क्लास करा दूंगा। मैंने पैडी के भी वेराइटीज आपको आई गेस ज्यादा बताए नहीं है, एक दो बताए थे, जगन्नाथ वगैरह ये सब म्यूटेंट वेराइटीज के बारे में, लुनिश्री ये सब बताया था, ठीक है। वीट के तो वेराइटीज नहीं बताया ना, मैं वेराइटीज का एक अलग से पूरा क्लास ले लूंगा जहां पर आपको सारे जितने भी हमने क्रॉप्स पढ़े होंगे सारे के सारे वेराइटीज मिल जाएंगे। कल एमसीक्यू सेशन है तो तैयार हो जाइए, ठीक है, एकदम अच्छे से पढ़ लीजिएगा, ओके। कहाँ से नहीं हुआ है हमारा पिछला दो दो हफ्ते में जो भी हुआ है कुछ भी मैं पूछ सकता हूं। अगेन 50 क्वेश्चन करने की कोशिश करेंगे, पूरा 50 क्वेश्चन करेंगे, पिछली बार हुआ था मतलब कल भी करेंगे, ठीक है। तो मैं एक्सपेक्ट करता हूं कि सब लोग 50 आउट ऑफ 50 नंबर लाओगे, okay. Sir FCI syllabus chemistry and physics also presents, Ganesh वो भी होगा, लेकिन अभी फिलहाल agriculture हो रहा है, जो केमिस्ट्री एंड फिजिक्स पोर्शन जब जब एफसीआई का नोटिफिकेशन आएगा उसमें हम लोग केमिस्ट्री और फिजिक्स क्लासेस भी आपको देंगे, ठीक है। Right now this is completely around agriculture, ठीक है, पूरा जो हमारा agriculture है ना उसके अराउंड है, ठीक है। तो फिर मिलते हैं गाइस नेक्स्ट सेशन में, छह बजे फॉरेस्ट्री का सेशन है, वर्षा मैम दस मिनट में आ रहे हैं, बिल्कुल भी आ, कहीं मत जाइएगा, यहीं पे agriculture adda247 के चैनल पर टिके रहिए, ओके। आ, बहुत जल्दी हम लोग वापस आप लोगों के लिए क्लास लेके आ रहे हैं। छह बजे फॉरेस्ट्री, सात बजे हॉर्टिकल्चर, आठ बजे जेनेटिक्स, नौ बजे पैथोलॉजी, ठीक है। दस बजे तक आपका शेड्यूल पूरा पैक्ड है, ओके। थोड़ा सा लेट हो जाता है नौ बजे वाले क्लास में, इसलिए कहीं जाइएगा मत, क्योंकि थोड़ा सा यहाँ पे पावर शॉर्टेज का इशू हो जाता है नौ बजे, ठीक है। तो जो पावर शॉर्टेज का इशू हो जाता है उसके बीच आप अपना खाना वाना डिनर विनर कर लीजिएगा, ठीक है, विनर विनर चिकन डिनर, ठीक है, और तैयार हो जाइएगा सारे agriculture एग्जाम्स में विनर विनर बनने के लिए, ठीक है। चलो सो मिलते हैं गाइज नेक्स्ट सेशन में, till then take care, good bye, stay safe and get prepared for your MCQ session. Good bye.